हेलो इस्टुएंट्स आज हम अध्याइचार रैकिक असामीका हैं लिनियार एक्क्वेशन नए चर्टर प्राजम करने चाह रहे हैं तो सबसे पहले बच्चे इसके नियम क्या है और इसके फंडमेंटलेस इसके बारे में हम समझेंगे तो सभी चाहते देखे हैं तो सबसे पहले हम इसकी परिभासा देखते हैं एक असामीका दो वास्तिक संख्याओं या परिवेशन जुगों के बीच में लेस देन ग्रेटर देन लैस और एक्वल वैंगड ग्रेटर अइक्वल का चैनने परियोग करकर बनाते हैं तो जैसे यहां लिखा है थिरी लेस देन फाइव 7 greater than 5 तो यह हमको संख्याओं में असमीका के उधारन है और यदि हम यहां चरका उप्योग करते हैं तो इसको चारांक असमीका के उधारन कहते हैं तो बच्चे समझ गए होंगे कि यदि हमने x equal to 5 लिखा यह क्या कहलाएगा आपका समीका और यदि हम ऐसा लिखते हैं एक्स लेस देन 5 एक्स ग्रेटर देन 5 एक्स लेस और एक्स ग्रेटर और एक्स ग्रेटर और इक्स इनको क्या वो लिखे हम असमीका दोनों मेंतर समझ गए है अगर इक्वल कच्चे ने लगाते हैं तो समीक रहे हैं और अगर इन लेस देन और ग्रेटर देन कच्चे ने लगाते हैं तो असमीका अब हम यहां पर कुछ असमीका उधार लेकर चल रहे हैं तो यहां देखेंगे आप कि जिन में स्रुफ लेस्देन कच्चने लगा है एक्वल कच्चने नहीं है जैसे कोसर अधार नमर पांच छे नो दस और फौर्टीन इसमें स्रुफ लेस्देन कच्चने लगा है टशको बोलेंगी सुनचेत असमीका उसको का बोलेंगे विडर ट्वहन्प गजिन लगा हुआ हूएँ इकोल का चलने किस में लगा हुआ है सेवेंध एर्थ है ऐलेवन है कि ट्वैल तो एद में एक्वल का भी चनल लगा है इसलिए इनको हम असामीका बस कहेंगी तो दोनों में अंता समझ लेंगे ठीक है अब हम को यह देखा है कि अगर एक समीकन के दोनों पक्षे में समान संखाय जोड़ी जा सकती है तो जैसे मालो हमने बोला इक्स लेस देन और उक्वल 5 तो दोनों में एक समान संखाय जोड़ सकते हैं तो दोनों संखाय अभी हमने 3 को जोड़ दिया तो वह आजाएगा 5 लेस देन 3 इसका मलब के आजाएगा इसे चलते हैं यहां आख लेक्वल 5 यहां आजाएगा आपका जेटा डैनन एट किसी समीकन के नियम नंबर दो एकुसी समीकन के दोनों पक्षों में समान सुनिता सद्राइक का गोरा क्याजा सकता है तो यदि जैसे एक समिकन दिया हुआ है, x less than 5, इसमें दोनों में ना निगेट तो नंबर का, ना निगेट तो कुण सा? 3 का मालों हम मुल्टिप्लाइ करें, तो 3x less than equal 3 into 5, तो कितना जाएगा? 3x less than equal 15, इसी परकार से greater भी उज़ करते हैं, तो दोनों तरफ थिरी का मुल्टिप्लाइब किया अगला पॉर्शन है असमाइकां को हल करते समय यदि इसमें रिणात्मक संक्यां को असमिका के दोनों पक्षमें कुणा करने पर यहां बच्चे देखें कि माल लोग जैसे हमने बोला एक्स लेसे उकल फाइब अब यदि हम दोनों में रिणात्मक संक्या का गुना करेंगे तो इसकी चेन बदल जाएंगी लेस्दें की जगा क्या हो जाएगा ग्रेटर दें इसका में लोग क्या आगया माइनस थी एक्स ग्रेटर रिक्वाल माइनस 15 इसी तरह से यदि एक्स ग्रेटर देंग फाइब हैं तो यदि हम इसमें माइनस थीरी का मल्टिप्लाई करें तो तो चेन बदल जाएगा के लिए अगला कोशन है थी 30 एक्स लेजन तूहंड़ को हल करना है तो इससे पहला केसे एक्स प्रकातिशन क्या है तो हम देखते हैं थर्टी एक्स लेजन तूहंड़ तो हम इसमें बनवाए थर्टी का मुल्टिप्लाई कर जीते हैं दोनों पक्षे में तो यह इतना जाएगा थर्टी एक्स लेजन तूहंड़ इसको सफिल करेए एक्स लेजन केतना हो जाएगा 24 कंवर एक्स प्रकातिशन तो हम एक्स क्या है एक्स क्या है ए प्राकतिक संख्या है इसलिए x की बेलु जो होगी 1 2 3 4 5 and 6 क्योंकि 20 अपान 3 जो है उससे पहले की प्राकतिक संख्या है 6 तक होंगी और यदि 2nd में x एक पूरांख है तो x के मान क्या होंगे रिणा का पूरी संख्या है 1 2 3 4 5 6 यह चार होंगी पूरांख संख्या है रिणांख भी संख्या है तो रिणांख की जितने भी संख्या है व। तो सारी संख्यां आजाएंगी जीरो आएगा वन तू थिरी फॉर फाइव शिक्स तक आएगा तो पूरां के केस में यह आंसर होगा और प्राकरते संख्यां केस में यह आंसर होगा के लिए